Hello everyone, स्वागत है आपका event classes में हम सीखने जा रहा हैं दो numbers के work कैसे करते हैं कोई भी दो digit का number हो उसका square कैसे करते हैं आगे के 10 minute में आप सीख जाएंगे कि दो numbers अगर two digit का number है उसका square कैसे करेंगे कोई भी बड़ा से बड़ा number हो या छोटा छोटा number आपको कुछ second लगेंगे square करने में आईए start करते हैं पहले पहले सबसे चोटा number start करते हैं 10 से 10 का square इसका square simple है last में क्या है 0 अगर 0 है तो square करेंगे 2 0 1 का square मतलब 1 का 1 में multiply होगा तो 1 ही आएगा 1 का square 1 और 0 का square क्या double 0 हो गया यह आसान है इसी तरह for example 50 ले ले 50 लिया 50 का square करना है तो last में 0 आ रहा है तो 0 का square double 0 हो गया 5 का square 25 5 का work करते हैं 5 का 5 में गुड़ा होगा 25 आएगा इसी तरह कोई भी अगर जिसके last में 0 हो है उसका square करना असान होता है 0 वाले का double 0 हो जाएगा 7 का square 49 यह 0 वाले का square 0 वाले square समझ में आगे होंगे इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं जिसके last में 5 हो ऐसा number जिसके last में 5 हो for example सबसे छोटा number 15 इसके बाद अगर कोई भी number लेना चाहे 45 for example 95 कोई भी number अगर इसका square करना है तो कैसे square करेंगे कुछ सेकेंड लगेंगे आज के बाद आपको multiply नहीं करना पड़ेगा 15 का square last में क्या दिख रहा है 5 है सबके last में 5 है तो 5 का square 25 5 का square क्या होता है 25 1 का अब 1 के बाद क्या number आएगा 1 के बाद क्या आता है 2 1 के बाद 2 आता है तो 1 का 2 में multiply कर दे 1 का 2 में multiply करेंगे 2 ही आएगा इसका मलब 15 का वर्ग होता है 225 15 का square 225 इसी तरह सेम ऐसे भी 5 का square करेंगे last में क्या आएगा 25 फिर 4 के बाद क्या आता है नंबर 5 आता है 4 का 5 में multiply कर दीजे 4 5 जा 20 इसका मदलब क्या है 45 का वर्ग करना है तो 5 का वर्ग पहले कर देते हैं फिर 4 के बाद कौन सी संक्या आएगी 5 4 का 5 में गुड़ा करेंगे 20 आएगा है आसान इसी तरह कोई भी नंबर का square कर सकते है जैसे 95 का square करना 5 का square करेंगे क्या आएगा 25 और 9 के बाद क्या आता है 10 9 का 10 में multiply करेंगे क्या आजाएगा 90 इसका मदलब 90 25 ये किसका square है 95 का अब इसी तरह for example और कोई भी example लिखना चाहते है 5 जिससे last हो कभी-कभी हमें अधिकतर हमारे course में आता है 25 का square और हम confused हो जाते हैं कि क्या होगा इसके लिए भी आसान है 5 का square करो last में लिख दे 25 2 के बाद क्या आएगा 3 आएगा तो 2 का 3 में multiply कर दे 2 3 जा 6 जो multiply आए वो आगे आ जाता है 6 25 यह है इसका मतलब कोई भी अगर 5 से इंड हो रहा है तो उसका आराम से square कर सकते है for example last example ले ले लेते हैं 75 5 का square करेंगे 25 आएगा 7 के बाद क्या आता है 8 8 का 7 में 56 यह हो गया 75 का square है असान इतने numbers की practice कर लिजिए कि खुद से 10 सेकेंड में बता सकते हैं कि square क्या होगा बिलकुल लिजिए अब इसके बाद हमने 0 जिसके last में 0 था उसका सीखा square कैसे होता है फिर जिसके last में 5 था उसका सीखा अब कोई भी random number हो सकता है 2 digit का for example अगर हम कोई और example लेना चाहे 5 8 का square अब इसके last में न तो 0 है न तो 5 है तो इसका square कैसे करेंगे यह question आता है एक आसान सा तरीका है बस एक सीख लीजिए अब कोई numbers नहीं बचेंगे जिनका square न कर पाईएगा आप देखिए 8 का square पहले तो 5 का square है 5 number है 5 का square 25 8 का square 8 का square करना है 8 का 8 में multiply क्या होगा 64 8 8 जा 64 अभी हो गया क्या यह आंसर है नहीं अभी एक और step पढ़ना है अब जो number दिख रहे है सारे numbers का multiply 5 दिख रहा 8 दिख रहा 2 दिख रहा 5, 8 और 2 का multiply सब का आपस में multiply कर देंग 5, 8 जा 40 42 जा 80 8, 45, 42 दुना 80 80 आया अब 80 को एक digit छोड़ के लिखेंगे एक अंक इधर से छोड़ेंगे और 80 लिखेंगे अब क्या होगा इसको जोड़ देते हैं 4, 6 में 0 एड होगा 6 यह रहेगा 8 में 5 एड होगा 13, 1 हांसिल carry, 3 में 1 एड होगा यह आया हमारे पास 58 का square एक ही example नहीं लेंगे अब इतने example करेंगे कि खुश से आप बताने लगेंगे कि square कैसे होगा हमने किया क्या 5 का square 25 लिखा 8 का square 64 लिखा फिर जितनी नमबर दिख रहे थे सबको आपस में multiply कर दिया multiply किया फिर एक डिजिट छोड़के लिखके उसको add कर दिया और example लेते हैं इसके बाद आपको clear हो जाएगा for example अगर example लेना चाहे 66 कोई भी number ले लिजे random 6 का square करेंगे 36 आएगा 6 का square करेंगे फिर से 36 आएगा अब क्या बतायत हमने कि जितने नमबर दिख रहे हैं सबका आपस में multiply 66 जा 36 36 2 जा 72 72 अब क्या करेंगे इनको add कर देंगे एक डिजिट छोड़के लिखते हैं एक डिजिट छोड़के लिखते हैं एक डिजिट छोड़के हमने क्या आया 6 3 और 2 5 6 और add होगा 3 और यह 4 मदलब 66 का square किया 4, 3, 5, 6 आया है जी और example लेते हैं इससे आपको और clear हो जाएगा यह तरीका जब तक आपके दिवाह में बैटने जाए तब तक solve करना है हमें for example अगर कोई भी example लेने चाहें 46 का square करना है square करना है हमने क्या बोला पले 4 दिख रहा है 4 का square लिखा हमने 16 6 का square 36 यह हो क्या अब जितने नंबर दिख रहे है 3 नंबर दिख रहे है 4 का 6 में multiply 4 चक के 24 24 दूना 48 48 आया एक digit छोड़ के लिखेंगे एक digit छोड़ के ऐसे लिख के फिर क्या करते है जोड़ देते है 6 यहाँ पे आया 8 में 3 जोड़ेंगे 11 6,4,10 11 फिर 2 मतलब 46 का square क्या आएगा 2116 है आसान अब हम उम्मीद करते हैं कि इसके बाद आपको कोई भी numbers होगा square करने में कोई दिख कर नहीं होगी लेकिन एक और example है इसमें कैसे करेंगे 71 71 अब 7 का square करेंगे क्या आएगा 49 49 1 का square 1 आएगा तो क्या 1 लिख देंगे सिर्फ नहीं इसको 2 digit बना के लिखना है हमें क्या करना होगा 0 भी लगाना पड़ेगा 0 1 लिखेंगे 7 का square 49 0 1 इसके बाद जो नमबर दिख रहे है साब का आपस में multiply साथ का एक में multiply होगा साथ आएगा साथ दोनी 14 14 आया एक डिजिट छोड़के लिखते हैं एक डिजिट छोड़ा हमने फिल लिखा फिर आइड किया 1 आया 4 आया फिर आइड किया 10 आया फिर ये 5 आया 71 का स्कॉयर 9 0 यह हमारे पास इसी तरह कोई भी नमबर अगर वो सिंगल डिजिट में आ रहा है तो उसको double बनाने के लिए 0 लगाएंगे for example अगर कोई example लेना चाहिए 91 का स्कॉयर 9 का स्कॉयर क्या होगा 81 1 का स्कॉयर 1 आयेगा लेकिन double बनाने के लिए क्या करेंगे 0 1 फिर जितने नमबर दिख रहे हैं सबको आपस में multiply 9 दिख रहा है 1 दिख रहा है 2 दिख रहा है 9 बंजा 9 9 टू जा 18 यह क्या करेंगे I add कर देंगे 1 आयेगा फिर 8 आयेगा फिर 2 आयेगा 8 2 आप calculator से देख सकते हैं क्या यह सही है सारे जितने नमबर बताए हैं इस आसान तरीके से आप कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ऐसे ही वीडियो और आती रहेंगे Thank you